और इस वीडियो में Most vvi कल आने वाले Exam में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो डायरेक्ट इसमें आपको देखने को मिलेगा। थोड़ा सा ट्रिक है यहाँ पे, थोड़ा सा हम ऐसे ही लिख दिए कि नीपू के चार संगतिया राजा बने। नीपू नेपोलियन बोनापार्ट 1804 में नेपोलियन संहिता जारी किया और उसी समय ये राजा भी बना था। ऐसे हम ट्रिक बना दिए हैं। या फिर ये वाटरलू का युद्ध हमेशा पूछता है, तेरे बिना वाटरलू चौवन तरह के क्रीम लगाओ, यानी तेरे बिना नहीं। 1815 में वियना हुआ था, वियना की संधि, वाटरलू के युद्ध में नेपोलियन हारा था और क्रीमिया का युद्ध हुआ था अठारह सौ चौवन में, याद रखिएगा। यहाँ देखिए ये थोड़ा सा सब ट्रिक है, आप देख लीजिएगा इसको आराम से। थोड़ा सा हम क्वेश्चन की तरफ जल्दी चलते हैं क्योंकि कल आपका Exam है, तो आज ये जो भी क्वेश्चन है ये समझिए तो वायरल प्रश्न है, वायरल प्रश्न है बाबू, डायरेक्ट आपके Exam में देखने को मिलेगा। यहाँ बताइए मेजनी का संबंध था कार्बोनरी से था, कार्बोनरी संगठन से था। अगला क्वेश्चन, बिस्मार्क प्रारंभ से ही किस, प्रारंभ से ही किसके विचारों से प्रभावित था? यहाँ दो नंबर का आंसर बताइए कि बिस्मार्क प्रारंभ से ही किसके विचारों से प्रभावित था, तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा दो का सी, हेगेल के विचारों से प्रभावित था। यहाँ तीन नंबर क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ देखिए तीन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तीन नंबर क्वेश्चन है कि फ्रांस में, फटाफट आंसर देते जाइए आप लोग, कमेंट में बताते जाइए क्योंकि ये कल आने वाला प्रश्न है। कल किसी भी कीमत पर सामाजिक विज्ञान में डायरेक्ट इसी से प्रश्न रहेंगे, यानी कि दिमाग में ये बैठा लीजिएगा। फ्रांस में किस शासन, शासन वंश का पुनः स्थापना हुआ यानी वियना कांग्रेस के द्वारा, तो बताइए बुर्बो वंश दोबारा शासन करने लगा। अगला है जॉलवेराइम कैसी संस्था है, तो जॉलवेराइम व्यापारिक संस्था है। इनमें ऑप्शन कौन हो जाएगा, B is a right answer. अगला क्वेश्चन है रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया, तो बिस्मार्क ने किया था, यानी याद, याद रखिएगा ये सब। कार्बोनरी संगठन किस वर्ष स्थापित हुआ, 1810 में स्थापित हुआ था। एंड्रियानिपोल की संधि कब हुई, तो अठारह सौ उनतीस में एंड्रियानिपोल की संधि हुई। सेडान का युद्ध हुआ था, याद रखिएगा 1870 में, याद रखिएगा। सेडान का युद्ध किन दो देशों के बीच हुआ था, आठ नंबर क्वेश्चन है, यानी कि ये सी हो जाएगा, फ्रांस और प्रसा के बीच हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए, यही क्वेश्चन आपके Exam में आएगा। ये सार्डिनिया, सर्ड, यहाँ पे सर्डिया, सर्डिया पिडमाउंट यहाँ पे का शासक कौन था, तो यहाँ पे विक्टर इमैनुअल था। डायरेक्ट आंसर यहाँ देखिए जॉलवेराइम वाला, देखिए ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा Exam में, ठीक है। जॉलवेराइम व्यापारिक संस्था किस राज्य में है, प्रसा में है, याद रखिएगा प्रसा में एक व्यापारिक संस्था है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, यूरोपीय सभ्यता का पालना किसे कहा जाता है, तो बाबू यूरोपीय सभ्यता का पालना यूनान को कहा जाता है, क्योंकि यूनान बहुत ही एक तरह से बुद्धिजीवी एक देश है, ठीक है, यानी कि इसे प्रेरणा का स्रोत भी यूनान को कहा जाता है। और आपसे पूछा जाएगा यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है, तो तुर्की को कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। नेपोलियन संहिता कब पारित हुआ, तो ट्रिक ऊपर याद है ना, 1804 में नेपोलियन संहिता, इसी समय नेपोलियन राजा भी बना था।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यंग इटली और यंग यूरोपी दोनों में से यंग वाला कोई भी पूछे, मेजनी इसके संस्थापक थे, ठीक है। यहाँ देखिए यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? तुर्की को कहा जाता है, ये याद रखिएगा, ये वाला नहीं होगा, ठीक है, रूस को नहीं होगा। मेटरनिख कौन था? ऑस्ट्रिया का चांसलर था, हर मैटर में पढ़ता था, ठीक है। ये जर्मनी के एकीकरण में सबसे बड़ा बाधा मेटरनिख ही था। अगला क्वेश्चन देखिए, लाल कुर्ती नामक संस्था का गठन किसने किया? तो लाल कुर्ती गैरी मार्क ने किया था। यहाँ देखिए रक्त और लौह की नीति का अवलंबन किसने किया? बिस्मार्क ने किया। यानी लोहा से मारकर रक्त बहाव एक ट्रिक है, यानी लोहा से मारकर रक्त बहाव, बहाव से बिस्मार्क हो जाएगा, लोहा से रक्त और लौह की नीति हो जाएगा, ठीक है। गैरीबाल्डी पेशे के क्या थे? नाविक था वो, उसका खानदान पूरा नाव चलाता था, ठीक है। यहाँ देखिए जर्मनी का एकीकरण कब हुआ बताइए? जर्मनी का एकीकरण कब हुआ? 1871 में। 1971 गलती से मत मार दीजिएगा, 1871 हो जाएगा। इसी समय आपको फ्रैंकफर्ट की संधि भी हुई थी, ये रट लीजिएगा बाबू, यही क्वेश्चन कल देखने को मिलेगा। ये देखिए फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई? 1871 में हुई थी। कल यही क्वेश्चन आएगा। वीडियो के एक बार लाइक कीजिए, अगर अच्छा लगे तो बाबू लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, सबको जोड़िए इसमें, ठीक है। यूनान को, अब देखिए यूनान को स्वतंत्र राष्ट्र कब घोषित किया गया? 1832 में घोषित किया गया था। यूनान से प्रश्न हमेशा रहता है, सभ्यता का पालना किसे कहा जाता है? यूनान को कहा जाता है। किस देश का साहित्य क्या बोलते हैं, प्रेरणा का स्रोत रहा? यूनान का रहा, ठीक है, याद रखिएगा। ये यूनान कब स्वतंत्र हुआ? 1832 में। हंगरी किसकी राजधानी है? बुडापेस्ट की राजधानी हंगरी है। अगला क्वेश्चन देखिए, पोलैंड। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, वेट, पोलैंड के विद्रोह को किसने कुचल दिया? पोलैंड के विद्रोह को किसने कुचल दिया? रूस ने कुचल दिया था पोलैंड के विद्रोह को। जर्मनी राइन राज्य का निर्माण किसने करा? नेपोलियन बोनापार्ट। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, देखते चलिए, संपूर्ण सामाजिक विज्ञान इसमें आएगा। यहां देखिए, यूरोपियों के लिए किस देश का साहित्य प्रेरणा का स्रोत रहा है बताइए? ज्ञान विज्ञान का, तो ये यूनान का प्रेरणा का स्रोत रहा है। अगला क्वेश्चन है, रूस में दास प्रथा का अंत कब हुआ? तो रूस में दास प्रथा का अंत 1861 में हुआ। किसके द्वारा किया गया? तो अलेक्जेंडर के द्वारा किया गया, अलेक्जेंडर द्वितीय के द्वारा किया गया था। यहां देखिए, जार, रूस में जार्ज का क्या अर्थ होता है? तो रूस का ये नहीं होगा, रूस का सम्राट होगा, रूस के राजा को रूस में जार्ज कहा जाता है उसको, ठीक है। इनमें से कौन यूरोपीय साम्यवादी नहीं है बताइए? तो कार्ल मार्क्स यूरोपीय नहीं थे, कार्ल मार्क्स के पहले के लोग को यूरोपियन बोला जाता है, जो ये थे समाज सुधारक। वार एंड पीस की रचना किसने की थी? वार एंड पीस 29 नंबर क्वेश्चन बताइए, मस्ट भी, भी आई है, ये 5 बार क्वेश्चन पूछा गया है बाबू, बता दीजिए कौन सा आंसर होगा। वॉर एंड पीस की रचना आप लोग बताइए बाबू कौन सा आंसर होगा 29 नंबर का। 29 नंबर का हो जाएगा टाल्स्टॉय। बोल्शेविक क्रांति कब हुई? नवंबर 1917। देखिए फरवरी दिया है, ये सब 1917 दिया है, नवंबर में, यानी कि लास्ट वाले महीने के एक दिन पहले वाले में, याद रखिएगा। लाल सेना का गठन किसने किया? 31 नंबर क्वेश्चन है, लाल सेना का गठन किसने किया? तो 31 में ये तीनों में से कोई नहीं होगा, ये ट्रास्ट की हो जाएगा। लाल सेना, लाल कुर्ती पूछेगा तो गैरीबाल्डी, लाल सेना पूछेगा तो ट्रास्ट की, ठीक है। लेनिन की मृत्यु कब हुई? ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, इसको रट लीजिए। लेनिन की मृत्यु 1924 में हुआ था, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, वैज्ञानिक समाजवाद के जनक किसे कहा जाता है? तो वैज्ञानिक समाज के जनक कार्ल मार्क्स को कहा जाता है। अगर पूछे समाजवाद के जनक तो भी कार्ल मार्क्स, वैज्ञानिक समाजवाद के जनक तो भी कार्ल मार्क्स, दोनों में से कोई पूछे तो बाबू कार्ल मार्क्स ही होगा। यहाँ देखिए, ब्रेस्ट लिटोवस्क की संधि किन दो देशों के बीच हुई? तो यहाँ पे चौंतीस नंबर का क्या आंसर होगा? चौंतीस का होगा रूस और जर्मनी के बीच हुआ था, यानी कि यहाँ पे दोनों ऑप्शन सेम हो गया है जी, ठीक है, तो यही होगा आपका आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, अब एंड्रियानोपल की संधि किन दो देशों के बीच हुई थी? पैंतीस नंबर का ए, तुर्की और रूस के बीच में एंड्रियानोपल की संधि हुई थी। फटाफट आंसर देखते चलिए, सिर्फ आपको देख लेना है, रटना नहीं है, देख लीजिएगा आपके दिमाग पर रहेगा कि हाँ यही होता है, ठीक है। कल के एग्जाम में ये डायरेक्ट वायरल प्रश्न है बाबू, वायरल प्रश्न है, डायरेक्ट आएगा, ठीक है। यहाँ देखिए, बिस्मार्क निम्न में से क्या था? तो बिस्मार्क क्या था? नाटककार था, संगीतज्ञ था, कूटनीतिज्ञ था। काउंट कबूर और बिस्मार्क दोनों कूटनीतिज्ञ था लोग, ठीक है। अगला देखिए, यूनान स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान कौन ब्रिटिश कवि शहीद हो गए? तो लॉर्ड बायरन, बेचारे बायरन हो गए, खत्म हो गए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, यूनान के स्वतंत्रता संग्राम में किसकी पराजय हुई? तुर्की हार गया, इसीलिए तो तुर्की को मरीज इतना सभी देशों ने मिलकर के इसको मार दिया कि मरीज की तरह दिखने लगा, इसीलिए यूरोप का मरीज इसे कहा जाता है, ठीक है। अब यहाँ देखिए, सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति के समय वहां का राजवंश कौन था? बुर्बो राजवंश था, ठीक है। कौन सा राजवंश था? बुर्बो राजवंश। नेपोलियन संहिता कब लागू हुआ? अठारह सौ चार में लागू हुआ, जब वो राजा बना अठारह सौ चार में लागू हुआ था। यहाँ देखिए, लाल कुर्ती नामक यहाँ पे जो है संस्था का गठन किसने किया? ऑप्शन यहाँ पे क्या है? चार, तो गैरीबाल्टी हो जाएगा, आपको ऑलरेडी ये बता चुके हैं गैरीबाल्टी। गद्दर पार्टी की स्थापना किसने की? क्वेश्चन नंबर बयालीस का क्या आंसर होगा? फटाफट देखिए, गदर पार्टी की स्थापना यहाँ लाला हरदयाल उन्नीस सौ तेरह में किया गया। याद रखिए उन्नीस सौ तेरह लाला हरदयाल ने गदर पार्टी की स्थापना की। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, रूस में कृषि दास प्रथा का अंत अलेक्जेंडर द्वितीय ने कब की? अठारह सौ इकसठ में किया गया है। तिरालीस का कितना हो जाएगा? तिरालीस का ए सही है। याद रखिएगा अलेक्जेंडर द्वितीय ने किया था, द्वितीय ऐसे लिखेगा आपके एग्जाम में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? कार्ल मार्क्स का जन्म चौवालीस नंबर का हो जाए, कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में होता है, जन्म जर्मनी में कार्ल मार्क्स का। यहाँ देखिए, देखिए यहाँ पे अली, सॉरी यहाँ हो जाएगा अली मुसालियर ने किस विद्रोह का नेतृत्व किया था? अली मुसालियर ने, ऑप्शन यहाँ पे है, यहाँ पे रंपा विद्रोह, खोड़ विद्रोह, यहाँ, यहाँ पे खोड़ा खेड़ा विद्रोह हो जाएगा, संथाल विद्रोह या मोपला विद्रोह। यहाँ पे बताइए पैंतालीस नंबर का क्या आंसर का? पैंतालीस का हो जाएगा मोपला विद्रोह को अली मुसालियर ने किया था, ठीक है। यहाँ देखिए चेका क्या है? चेका एक पुलिस दास्ता है। चेका क्या है? पुलिस दास्ता है। याद रखिएगा चेका छियालीस नंबर क्वेश्चन है, चेका क्या है? तो ये पुलिस दास्ता है। अगला क्वेश्चन सैंतालीस नंबर का बताइए बाबू, सैंतालीस नंबर का क्या आंसर होगा? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। दिमाग पर एक बार में आ जाना चाहिए। रूस का पहला समाजवादी कौन था? बताइए। प्लेखनोवा था। कौन था? प्लेखनोवा था, याद रखिएगा। नई आर्थिक नीति 1921, याद रखिए नई आर्थिक नीति कब लागू हुआ? 1921 में लागू हुआ था। दास कैपिटल यानी कि जिसको समाजवादियों का बाइबिल कहा जाता है, ये भी क्वेश्चन पूछेगा कि समाजवादियों का बाइबिल किसे कहा जाता है, तो दास कैपिटल को। इसकी रचना किसने की थी? 50 नंबर का आंसर फटाफट दीजिए। कार्ल मार्क्स किए थे। किसने, कौन किए थे बाबू? कार्ल मार्क्स किए थे। अगला देखिए, अगला यहाँ पे बोल रहा है कि फ्रांसीसी समाजवाद के विकास का जन्मदाता कौन है? फ्रांसीसी समाजवाद के विकास का जन्मदाता कौन है? इक्यावन नंबर का हो जाएगा सेंट साइमन है। कौन है बाबू? सेंट साइमन है। अप्रैल थीसिस किसने तैयार किया था बाबू बताइए? अप्रैल थीसिस किसने तैयार किया? ये Most vvi क्वेश्चन है। अप्रैल थीसिस कई बार पूछा गया है बाबू। सेशन को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिए, क्योंकि अभी एग्जाम बाकी है और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वायरल प्रश्न होगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास तभी पहुंचेगा जब आप चैनल को सब्सक्राइब किए रहेंगे और घंटी के आइकन को यहाँ पे दबाए होंगे। देखिए बावन नंबर का क्या हो जाएगा? बावन का ए लेनिन किया था, अप्रैल थीसिस का तैयार किया था। यहाँ देखिए साम्यवादी घोषणा पत्र के लेखक कौन है? तिरपन नंबर का बताइए। तिरपन का डी हो जाएगा कार्ल मार्क्स। बताया था ना कार्ल मार्क्स सामाजिक साम्यवादी है। कोई अंकोर वाट का मंदिर कहाँ है? कंबोडिया में है। कहाँ पे है बाबू? कंबोडिया में है, याद रखिएगा कंबोडिया। यहाँ पे option number D is a right answer. यहाँ देखिए हिंद चीन पहुंचने वाला प्रथम व्यापारी कौन था? पुर्तगाली था। सबसे पहले पुर्तगाली था जी। यहाँ पचपन नंबर का C is a right answer, पुर्तगाली था। यहाँ देखिए हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी को क्लोन कहा जाता है। रट लीजिए क्या कहा जाता है? क्लोन कहा जाता है। क्लोन मेरे बाबू कहा जाता है। नरोत्तम सिंहानुक कहाँ के शासक थे? कंबोडिया के शासक थे। कहाँ के? संतावन नंबर का डी आंसर कंबोडिया के शासक थे। यहाँ देखिए हुआ हुआ आंदोलन किस प्रकृति का था? तो यह बौद्धिक धार्मिक था। तो बौद्धिक नहीं दिया तो क्या हो जाएगा? धार्मिक हो जाएगा। याद रखिएगा अंठावन क्रांतिकारी धार्मिक नहीं बौद्धिक धार्मिक हो जाएगा। अंठावन का कौन सा आंसर हो जाएगा? B is a right answer. आपसे पूछा जाएगा हुआ हुआ आंदोलन कब हुआ था? तो जब द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ हुआ आंदोलन शुरू हुआ था। ये पूछेगा अंकोर वाट के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ये दोनों में से कोई नहीं होगा। अगला यहाँ पे देखिए सूर्यवर्मन द्वितीय ने करवाया था। याद रखिएगा सूर्यवर्मन, सूर्यवर्मा द्वितीय, द्वितीय याद रख लीजिएगा। अगला देखिए लाल खमेर, देखिए लाल सेना पूछेगा उसका अलग है, लाल कुर्ती का तो हो जाएगा गैरीबाल्टी। लाल खमेर सेना किसकी है बताइए? यहाँ पे कैप्टन कांगली की है, सियानू की है, पोलपोट की है या फिर हैंग समरीन की है। साठ नंबर का क्या आंसर होगा? साठ का एक कैप्टन कांगली का है, याद रखिएगा। कैप्टन है तो सेना रखे हैं।
ये क्वेश्चन चार बार पूछा गया। रंपा विद्रोह कब हुआ? 1916, रट लीजिए बाबू। रंपा विद्रोह कब हुआ? 1916 में हुआ था। जालियांवाला बाग हत्याकांड किस तिथि को हुआ था? 13 अप्रैल 1919 को जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। यहाँ देखिए, वेदों की ओर लौटो किसने नारा दिया था? तिरसठ का ए, दयानंद सरस्वती ने वेदों की ओर लौटो नारा दिया था। अगला क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना किसने की? तो चौसठ का हो जाएगा आपका आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने की है। ठीक है, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने की है, ये रट लीजिए। वल्लभ भाई पटेल, यहाँ देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस आंदोलन में दी? तो बारदोली। कहाँ है जी? बारदोली सत्याग्रह, याद रखिएगा बारदोली सत्याग्रह। ये क्वेश्चन डायरेक्ट आपके एग्जाम में आने वाला है बाबू, Most vvi क्वेश्चन है, वायरल प्रश्न है। ठीक है, लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ? लखनऊ समझौता सड़सठ नंबर का 1916 में हुआ था। रंपा विद्रोह ये दोनों साथे में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन किस कार्य के लिए किया? बताइए, सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रारंभ किस कार्य के लिए किया था? कैसरे हिंद के लिए बताइए। यहाँ थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये, गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन का आरंभ किस कार्य के लिए किया था? अड़सठ नंबर है। तो यहाँ देखिए दांडी मार्च द्वारा किया था। ये थोड़ा सा क्वेश्चन में मिस्टेक है। दांडी मार्च जब किए थे, यहाँ क्वेश्चन होना चाहिए बाबू कि किस यात्रा के दौरान सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ था, ये गलत क्वेश्चन हो गया। तो दांडी मार्च जब शुरू किए थे और जैसे ही दांडी पहुंच करके गुजरात में, ऐसे है ना गुजरात, यहाँ पे दांडी पहुंचे, वहां से इन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कर दी। कब की? तो 1930 में किए थे। कब किए थे? 1930 में। यहाँ देखिए, पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में रखा गया? लाहौर अधिवेशन। एक और पूछेगा स्वराज, सबसे पहले स्वराज नाम किस अधिवेशन में लिया गया था? तो वो कलकत्ता अधिवेशन में लिया था, लेकिन पूर्ण स्वराज की मांग उन्नीस सौ उनतीस लाहौर अधिवेशन, अभी वो पाकिस्तान में है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन देखिए बाबू, भारत में खिलाफत आंदोलन कब और किस देश के शासक के समर्थन में शुरू हुआ? खिलाफत आंदोलन भारत में बताइए। तो यहाँ पे देखिएगा खिलाफत आंदोलन कब हुआ था? आप एक चीज याद रखिए 1920 में हुआ था। कब हुआ था? 1920 में, 70 का, तुर्की के खिलाफ, क्योंकि तुर्की के खलीफा के खिलाफ अंग्रेजों ने बड़ी बेइज्जती किया था, इसलिए पूरे मुसलमान उनके खिलाफ हो गए, इसलिए इसे खिलाफत आंदोलन कहते हैं। यहाँ देखिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना कब और किसने की, यानी कि आरएसएस, यही ना है जी, आरएसएस वाला का स्थापना कब हुआ था? तो 1925 में केबी हेडगेवार ने किया था। रट लो, आरएसएस वाला केबी हेडगेवार हो जाएगा। महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा किस तिथि को शुरू किया? तो 1930 में तो शुरू किए थे, लेकिन डेट क्या था बाबू, मेन इंपॉर्टेंट ये है बहत्तर नंबर का, तो 12 मार्च को शुरू किए थे। कितना मार्च को? 12 मार्च को। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्नलिखित में से किस समझौता को दिल्ली समझौता के नाम से जाना जाता है? बताइए किस समझौता को दिल्ली समझौता के नाम से जाना जाता है? तो गांधी इरविन समझौता को क्या बोला जाता है? यहाँ पे दिल्ली समझौता कहा जाता है। यही समझौता इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। यहाँ पे देखिए इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना किसने की? शेयर कर दीजिए वीडियो को। इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना किसने की? तो यहाँ ऑप्शन हो जाएगा कौन? ऑप्शन नंबर ए आनंद मोहन बॉस होगा, वसु नहीं होगा। चौहत्तर का चौहत्तर का ये नहीं होगा, ए ओ ह्यूम की है, ए ओ ह्यूम, ये वाला D is a right answer हो जाएगा, डी सही आंसर हो जाएगा। ये याद रखिएगा, इंडियन नेशनल कांग्रेस, कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम की है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका नाम बादशाह खान या सीमांत गांधी है? बताइए, Most vvi क्वेश्चन है, किसे सीमांत गांधी या बादशाह खान के नाम से जाना जाता है? 75 का ए, खान अब्दुल गफार खान को कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, पूना पैक्ट, याद है ना पूना पैक्ट, ये वाला अंबेडकर वाला, गांधी जी अंबेडकर के द्वारा हुआ था। पूना पैक्ट किसके मध्य संपन्न हुआ? अच्छा यही पूछा है, तो गांधी जी और भीमराव अंबेडकर के बीच पूना पैक्ट हुआ था, ठीक है। यहाँ देखिए, जालियांवाला बाग हत्याकांड के उपरांत किसका गठन हुआ? तो यहाँ पे हंटर समिति, यानी कि हंटर समिति का गठन हुआ कि जालियांवाला बाग जब हत्याकांड हुआ है तो जाके चेक करो कि गलती किसकी थी, ये गधा अंग्रेज सब किया था, ठीक है। गलती किसकी थी डायरेक्ट पता है कि अंग्रेजों की गलती है। यहाँ देखिए, औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम किस देश में शुरू हुई? इंग्लैंड। सबसे पहले मशीन यही ना बनाया तो इंग्लैंड हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वायरल प्रश्न है, कल यही देखने को मिलेगा। पूरा रिवीजन कर लीजिए, कहीं दिमाग भटकाने की जरूरत नहीं है, आप टॉप करेंगे। 80 नंबर का आपका एग्जाम होगा, आप देखिएगा आपका 78 79 नंबर पक्का आ जाएगा। 80 में 80 भी आप करके आएंगे, क्योंकि सब क्वेश्चन करा दिया गया है। पूरा का पूरा प्रीवियस ईयर 10 साल का है। भारत में पहली बार कपड़ा मिल की स्थापना तो हुआ था मुंबई अठारह सौ चौवन में, ठीक है, लेकिन किसके द्वारा हुआ था आपको ये बताना, किसने खोली थी। 79 का आंसर हो जाएगा डी, कावस जी नाना जी दभार, याद रखिएगा, कावस जी नाना जी दभार, नाना जी किए थे, याद रखिएगा, ठीक है। ये देखिए, इंग्लैंड में सभी स्त्री एवं पुरुषों को वयस्क मताधिकार का मताधिकार कब प्राप्त हुआ, यानी वोट देने का अधिकार स्त्री और पुरुष को इंग्लैंड में कब दिया गया था? बताइए। 80 नंबर का क्या आंसर होगा? 80 का डी याद रखिएगा, कभी-कभी ये भी ऑप्शन दे रहा है, 1828 होगा, याद रखिएगा आप। ये देखिए, स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किसने किया था? याद रखिए, स्पिनिंग ट्रिक तो आपको याद होगा ही, फ्लाइंग किस किया वाला ट्रिक है, ठीक है। इक्यासी का क्या हो जाएगा? इक्यासी का आपका सी हो जाएगा, जेम्स हारग्रीव ने किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में कोयला उद्योग का प्रारंभ कब हुआ था? 1914 में हुआ था, याद रखिएगा, बयासी का आपका बी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे जमशेद जी टाटा जी, जमशेद जी टाटा ने दा, दादा आयरन नहीं होगा, बट टाटा होगा, सॉरी मिस्टेक होगा, Tata iron and steel company की स्थापना कब की? बताइए। तिरासी नंबर का क्या आंसर होगा? तिरासी का होगा 1907 में किए हैं ये, ठीक है, ये इंडिया के हैं। All India Trade Union Congress की स्थापना A L T U C, All India Trade Union Congress की स्थापना 1920 में, चौरासी का डी आंसर होगा। अगला, सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया? सेफ्टी लैंप का आविष्कार हम्फ्री डेवी ने किया था, हम्फ्री डेवी ने सेफ्टी लैंप बनाया।
लैंप बनाया था। भारत में Tata hydro electric power station की स्थापना कब हुई थी? Most vvi क्वेश्चन है, छियासी नंबर का आंसर बताइए, 86 का ए 1910 में हुआ था। पहला भाप इंजन सबको पता है जेम्स वाट, जेम्स वाट ने भाप बना दिया, ठीक है, भाप इंजन बना दिया। जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ होता है? गांव में होता है या कस्बा में होता है या फिर नगर में या महानगर में? तो सबसे ज्यादा घन महानगर होता है। देखिएगा मुंबई में सबसे घना आबादी है कि नहीं, तो वो एक महानगर है ना जी। गांव में तो दूर दूर घर होता है, उतना घनी आबादी नहीं होती है। यहाँ देखिए 1810 से 1880 तक लंदन की आबादी 10 लाख से बढ़ करके कहाँ तक पहुंच गई? 40 लाख पहुंच गई थी लंदन में। ये देखिए अगला क्वेश्चन, पूंजीपति वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोषण किया जाता था? श्रमिक वर्ग, मध्यम वर्ग, कृषक या इनमें से सभी? तो सभी हो जाएगा, सब किसी को बर्बाद करता, लूटता था। अगला क्वेश्चन है, लंदन में अनिवार्य प्रारंभिक शिक्षा कब लागू हुआ? लंदन में पढ़ाई लिखाई का व्यवस्था, प्रारंभिक शिक्षा सबको मिलना चाहिए, इक्यावन का ऑप्शन नंबर डी 1970 में शुरू हुआ था। पाटलिपुत्र के बारे में जान लो, पाटलिपुत्र किसके शासनकाल में मगध की राजधानी थी? बताइए। उदयन, बानवे का हो जाएगा आपका सी, उदयन, उदयन याद रखिएगा। ये लोग अपने ही पिता का हत्या शादी के लिए कर देते थे, मर्डर कर देते थे। भूमंडलीकरण की शुरुआत कब हुई? तिरानवे नंबर का ए ऑप्शन 1990 में, जिसको वैश्वीकरण भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? वैश्वीकरण भी कहते हैं। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, यहाँ अगला क्वेश्चन है, गिरमिटिया मजदूर किसे कहते हैं? अनुबंधित मजदूर को, अपने आप को गिरवी रख देता है लो, अनुबंधित मजदूर इसको बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है पंचानवे नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे देखिए, विश्व आर्थिक मंदी किस वर्ष आरंभ हुआ था? तो 1929 में आरंभ हुआ था, इसे आर्थिक संकट जो बोलते हैं इसको। बाजार का स्वरूप विश्वव्यापी किस क्रांति के बाद हो गया? औद्योगिक क्रांति हो गया। यहाँ पे संतानवे नंबर का एज औद्योगिक क्रांति। मशीन जब आया ना तो बाजार में क्या होने लगा, हर चीजें सस्ता होने लगी, क्योंकि बहुत सारा मशीन एक बार में चीजें को बना देता है। रेशम मार्ग कहाँ से आरंभ होता है? भारत से, चीन से, इराक से, अफगानिस्तान से, चाइना से रेशम मार्ग आरंभ होता है, ठीक है। आलू अकाल किस देश में हुआ? आलू अकाल आयरलैंड में हुआ था। ऑप्शन यहाँ पे देखिए आयरलैंड, अ से आलू, अ से आयरलैंड, और रट लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ देखिए भारत में आर्थिक महामंदी का सबसे बुरा प्रभाव किस वर्ष पड़ा था? आर्थिक सॉरी किस पर पड़ा था यहाँ पे बताइए? किसानों पर सबसे बड़ा प्रभाव पड़ा, व्यापारियों पर, जमींदारों पर, या फिर यहाँ पे नौकरी पेशे करने वाले, जो भी नौकरी करने वाले लोग हैं। तो बाबू सबसे गरीब इसमें है कौन? उन्हीं लोगों पर ना पड़ेगा। तो 100 नंबर का आपका आंसर हो जाएगा एक किसान पर सबसे ज्यादा, क्योंकि एक तो इन लोगों को नौकरी ही नहीं मिलेगा अब, ठीक है, भूखमरी तो ऑलरेडी इनके पास होता है। यहाँ देखिए विश्व बाजार का स्वरूप का आधार होता है, बताइए विश्व बाजार का स्वरूप का आधार सबसे पहले स्टार्टिंग में किस चीज का सबसे ज्यादा व्यापार होता था? वस्त्र का होता था। 101 का क्या हो जाएगा? 101 का आपका डी, सबसे ज्यादा वस्त्र बेचा जाता था। आज भी वस्त्र उद्योग सबसे ज्यादा चलता है। गुटेनबर्ग का जन्म किस देश में हुआ था? गुटेनबर्ग का जन्म बताइए, 102 नंबर का जर्मनी में गुटेनबर्ग जन्म लिए थे, ठीक है।
और इन्होंने क्या किया, सबसे पहले बाइबिल किताब छापा था, छापने वाला अपना जो भी मशीन था। गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? तो यहाँ देखिए कुरान, गीता, हदीस या फिर अगला बाइबिल, तो D is a right answer. Harijan Patrika का प्रकाशन किसने किया? तो हरिजन पत्र का प्रकाशन महात्मा गांधी किए थे, याद रखिएगा महात्मा गांधी। यहाँ देखिए 105 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय द्वारा प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र बंगाल गजट था, याद रखिएगा बंगाल गजट। आपसे ये पूछा जाएगा सबसे पहले आ, क्या बोलते हैं, आ, किसको इंग्लिश ट्रांसलेट करवा दिया गया था? अमृत बाजार पत्रिका को इंग्लिश में अनुवाद सबसे पहले कराया गया था, क्योंकि अंग्रेज कहता क्या था, उन लोगों को जो पत्र पर नियम लगा दिया था और उस पत्र का नाम क्या बोलते हैं, रोल, सॉरी हमको ध्यान नहीं आ रहा है उतना, उस पर क्या होगा, अमृत बाजार पत्रिका इंग्लिश में किया। अंग्रेज कहता था कि इंग्लिश में किताब रहेगा तो चलेगा, अगर दूसरे भाषा में रहेगा तो नहीं चलेगा, ठीक है। तो अमृत पत्रिका को किस में चेंज कर दिया गया था, इंग्लिश में चेंज कर दिया गया था। हाँ, वर्नाकुलर एक्ट था, वर्नाकुलर एक्ट के विरोध में यह हुआ था। मार्टिन लूथर कौन थे? समाज सुधारक, दार्शनिक या राजनीतिक या धर्म धर्म सुधारक थे। याद रखिएगा कि धर्म के बारे में ज्यादा बोलते थे, धर्म सुधारक थे। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, विश्व में सर्वप्रथम मुद्रण की शुरुआत कहाँ हुई? विश्व में सर्वप्रथम मुद्रण माने होता है पैसा मत समझना, छपाई की शुरुआत चाइना में हुआ था। 107 नंबर का आपका आंसर डी हो जाएगा। 107 नंबर का आंसर क्या होगा, सी होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये मस्ट इंपॉर्टेंट, किसने कहा मुद्रण ईश्वर की दी हुई महानतम देन है? तो सबसे ज्यादा भगवान को, गॉड को, खुदा को मानता था कौन? यहाँ पे कौन मानते थे? मार्टिन लूथर मानते थे। आपको बताया था ना कि वो धर्म के बारे में ज्यादा विचार करते थे, तो यहाँ पे B is a right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, छापा खाना वाला मस्ट इंपॉर्टेंट, छापा खाना का आविष्कार किसने किया था? गुटेनबर्ग ने। 109 नंबर का आपका ए आंसर गुटेनबर्ग। कहाँ के थे? जर्मनी के थे, याद रखिएगा। और एट लास्ट इसका क्वेश्चन हिस्ट्री वाला हो जाएगा, बेस्ट ब्रेस्ट लिटोवस्क की संधि किस देश के बीच हुई थी? किन दो देशों के बीच? Most vvi क्वेश्चन है और ये तीन बार पूछा गया, इसको रट लीजिए बाबू। ब्रेस्ट लिटोवस्क की संधि किन दो देशों के बीच हुई थी बता दीजिए। 110 नंबर का आंसर बताइए, रूस और जर्मनी, रूस और जर्मनी, याद रखिएगा रूस और जर्मनी के बीच ये संधि हुई थी। मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हिस्ट्री का था, अभी पूरा का पूरा क्वेश्चन बाकी है। तो यह आखिरी ब्रह्मास्त्र आपके कल के एग्जाम के लिए, जिसमें डायरेक्ट आपको देखने को ये मिलेगा। ये अगर देख लेते हैं तो आपको कोई दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। समझिए कि आपका पूरा का पूरा एसएसटी सामाजिक विज्ञान आप तो बना ही देंगे, मतलब सामाजिक विज्ञान के अब किंग हो गए ये समझ लीजिए। बहुत शानदार आंसर है, कल आप गर्दा उड़ाने वाले हैं। देखिए कैसे गर्दा उड़ाते हैं। देखिए भोपाल गैस आपदा, सबसे पहले ये पूछेगा भोपाल गैस आपदा जो हुआ था ये कब हुआ था, तो उन्नीस में हुआ था, ये पहले याद रख लीजिए। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक। और ये किस प्रकार की आपदा है? प्राकृतिक आपदा, सामान्य आप, सामान्य आपदा या फिर मानव जनित आपदा? तो ये मानव जनित आपदा है, ये इंसान की गलतियों से ये फैला हुआ था, गैस लीक हो गया था जिसकी वजह से ये क्या हुआ था, पूरा फैल गया था। अब पूछा जाएगा क्वेश्चन इसमें कि कौन सा गैस लीक हुआ था, तो मिथाइल आइसोसाइनाइड, याद रखिएगा मिथाइल आइसोसाइनाइड ये जो गैस है ये लीक हुआ था, जिसकी वजह से वहां बाईस तीस हजार लोग रातों रात मारे गए थे, इतना डेंजर हुआ था। इसीलिए भोपाल गैस आपदा बहुत ही खतरनाक था, मानव द्वारा हुआ था ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन भूकंप का सार्वजनिक खतरा जोन है? बताइए सबसे खतरनाक जोन कौन है? Zone two, zone three, zone four, zone five, कौन हो जाएगा? तो जोन फोर हो जाएगा, यानी D is a right answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, ये क्वेश्चन कल के एग्जाम में डायरेक्ट आएगा, माने डायरेक्ट आपको यही देखने को मिलेगा, इसको छोड़ के कुछ नहीं मिलेगा। देखिए यहाँ पे लिखा है कि सर्वाधिक खतरा सुखाड़ में, बताइए क्या होता है? सुखाड़ है यहाँ पे, सामान्य सुखाड़, कृषि सुखाड़ या मौसमी सुखाड़ या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए कि सुखाड़ तो होता है लेकिन नॉर्मल सुखाड़ रहेगा तो क्या खतरा है? आई बोले सबसे ज्यादा खतरा किस सुखाड़ से होता है, कृषि सुखाड़ से कि मौसमी सुखाड़ से? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, ये तीन नंबर नहीं चार नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे चार नंबर का क्या हो जाएगा, चार का आपका सी हो जाएगा, चार का सी आंसर हो जाएगा। जब भी मौसमी सुखाड़ होता है ना तो बहुत दिक्कत होता है बाबू, कुछ भी नहीं होता है, कोई भी किसी प्रकार का अनाज वगैरह नहीं उपज पाता है। यहाँ पांच नंबर क्वेश्चन देखिए, शानदार क्वेश्चन है और शानदार आंसर भी है। आर्थिक विकास का गैर आर्थिक कारण कौन है? बताइए आर्थिक विकास अगर कर रहे हैं तो क्या कारण हो सकता है गैर आर्थिक कारण? प्राकृतिक संसाधन, वित्तीय संसाधन, पूंजी संसाधन या मानवीय संसाधन? तो डी ऑप्शन मानवीय संसाधन होगा, ठीक है। केंद्रीय सहकारी बैंक का गठन, बहुत यहाँ पे क्वेश्चन लोग गलत भी किए हैं। यहाँ पे केंद्रीय सहकारी बैंक का गठन यहाँ पे किस स्तर पर होता है? ग्राम स्तर, जिला स्तर, राज्य स्तर या राष्ट्रीय स्तर? तो बहुत यहाँ बताने वाले में राज्य स्तर बताते, जबकि इसका आंसर क्या होगा यहाँ पे जिला स्तर होगा। सिक्स का आपका बी आंसर होगा, ठीक है। सेवन नंबर देखिए बाबू, निम्नलिखित में देखिए कोई डाउट नहीं रहेगा और एक भी आंसर आपको गलत इसमें नहीं मिलेगा, डायरेक्ट आंसर सही मिलेगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन मिश्रित अर्थव्यवस्था की विशेषता है? तो आपको बताया था ना मिश्रित, जहां दोनों प्रकार की व्यवस्था हो, निजी हो और सार्वजनिक हो, तो इनमें से सभी हो जाएगा। सेवन का आपका डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। एट नंबर का आंसर देखिए, एट नंबर का आंसर क्या होगा? भारत सरकार ने किस प्रकार की शिक्षा को मौलिक अधिकार घोषित कर दिया है? प्रारंभिक शिक्षा मध्य, ये डायरेक्ट याद रखिएगा ये वाला प्रारंभिक शिक्षा को यहाँ में से क्या है, शिक्षा का मौलिक अधिकार मान लिया गया है। आठ का ए हो जाएगा। आप तो जानते हैं प्रारंभिक शिक्षा सबको लेना अनिवार्य है, एक चौदह वर्ष तक यानी दसवां तक का फ्री में लेते हैं ना शिक्षा। यहाँ देखिए, किस समिति के अनुशंसा पर पंचायत राज प्रणाली की शुरुआत हुई? तो बलवंत राय मेहता समिति। एक है अशोक मेहता समिति, वो नहीं होगा, वो फेल हो गया था। बलवंत राय, बलवंत राय मेहता, याद रखिएगा यही। अगला देखिए, झारखंड का गठन कब हुआ था? तो 2000 में हुआ था, ये ठीक है। झारखंड का गठन 2000 में हुआ था, लेकिन कौन सा डेट था? एक नवंबर, दो नवंबर, पंद्रह नवंबर या फिर यहाँ 15 नवंबर 2001 कौन होगा इसका आंसर? तो 2000 में तो ये तो हो नहीं सकता है। झारखंड, ये आप खुद आंसर दीजिए इसका क्या होगा। 10 नंबर का आंसर आपका होगा 15 नवंबर 2000 ईस्वी में। लोकतंत्र का प्राण किसे कहा जाता है? राजनीतिक दल को लोकतंत्र का प्राण। ये 5 नंबर में भी क्वेश्चन पूछता है कि राजनीतिक दल को लोकतंत्र का प्राण क्यों कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलीविया में जनसंघर्ष का मुख्य कारण क्या था? तो बोलीविया में पानी की कमी हो गई थी, पानी, पानी की कीमत में वृद्धि हो गई थी। अब पानी ज़्यादा बिकने लगेगा दाम में तो लोग पानी बिना तो रह नहीं सकते, इसीलिए वहाँ पे बोलीविया में क्रांति हो गया था। दल बदल कानून निम्नलिखित में से किस पर लागू होता है? तो सांसद और विधायक पर। यह क्वेश्चन ऊपर करा चुके हैं, बता दीजिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि नहीं, क्योंकि ये बार बार रिपीट हो रहा है, तो आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा मेरे बाबू। सेशन को शेयर कर दीजिए, यहाँ करेक्ट आंसर आपको डायरेक्ट इसको रट लीजिए और एग्जाम में लिख दीजिए और आ करके बताइएगा एग्जाम में कि आपका एग्जाम कैसा रहा है, ठीक है। उम्मीद करेंगे कि बाबू गॉड से प्रिय रहेगा कि बहुत अच्छा आंसर जाए, क्योंकि इससे हट के नहीं रहेगा। पूरा का पूरा 10 साल का 12 साल का पूरा निचोड़ इसमें रखा गया है और मोस्ट इंपॉर्टेंट बोर्ड मॉडल भी क्वेश्चन है। लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा जनता के लिए शासन, यह कथन किसका है? अब्राहम लिंकन का है। किसका है बाबू? अब्राहम लिंकन, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज व्यवस्था का निम्न स्तर क्या है? सबसे नीचे स्तर ग्राम पंचायत है पंचायती राज व्यवस्था का, ठीक है। उसके ऊपर क्या होता है? यहाँ जिला नहीं, यह पंचायत समिति, उसके बाद जिला परिषद होता है, ठीक है। यहाँ देखिए, नगर पालिका किस अनुसूची से संबंधित है? 10वीं अनुसूची, 11वीं, 12वीं या 9वीं? यहाँ मस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, ये पूछा गया है दो बार। 16 नंबर का क्या हो जाएगा? 16 का 12वीं अनुसूची में नगर पालिका को रखा गया है, ठीक है। यंग इटली की स्थापना मेजिनी ने की थी, आपको बताया था यंग और यंग यूरोप और यंग इटली दोनों वही है। वियना कांग्रेस के अध्यक्ष यहाँ पे अध्यक्षता किसने की थी? तो यहाँ मेटरनिख ने किया था। वियना कांग्रेस का अध्यक्ष किसने किया था? मेटरनिख ने किया था। अगला क्वेश्चन, भारत के लिए पहला फैक्ट्री एक्ट कब पारित हुआ? 1881 में पारित हुआ, ये रट लीजिए, 1881 में पारित हुआ था, मुंबई। यहाँ देखिए, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन तीन बार क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पे ब्रेटन वुड्स सम्मेलन किस वर्ष हुआ था आप खुद बताइए। तो यहाँ पे हो जाएगा 1944 में हुआ था, यानी कि 20 का आपका ए आंसर हो जाएगा। 21 नंबर का आंसर दीजिए बाबू, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 21 नंबर, किस पत्रिका में रातों रात वर्नाकुलर एक्ट प्रेस एक्ट से बचने के लिए अपना भाषा बदल दिया? आपको बताए थे ना कि वर्नाकुलर एक्ट से बचने के लिए अपना भाषा बदल दी अमृत बाजार पत्रिका, ठीक है, अमृत बाजार पत्रिका। और बंगाल गजट जो देगा वो भारत का पहला पेपर होता है, ठीक है। अंकोर वाट का मंदिर कहाँ है? कंबोडिया में है, रट लीजिए, कंबोडिया में है। देखिए ये एक एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को यहाँ रखा गया है, ठीक है। यहाँ देखिए हिंद, यहाँ जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। हिंद स्वराज पुस्तक किसने लिखी थी? हिंद स्वराज पुस्तक 24 नंबर का C is right answer, Mahatma Gandhi Hind Swaraj पुस्तक लिखे थे। हीराकुंड बांध बना है, कहाँ बना है? महानदी पर बना है। 25 का ए हो जाएगा, महानदी पर बना है, ठीक है। बिहार में रेल वर्कशॉप कहाँ स्थित है? बिहार में रेल वर्कशॉप आपका नहीं, ये वाला 26 नंबर का आपका जमालपुर हो जाएगा। जमालपुर रट लीजिए, जमालपुर में रेल बना था, ठीक है, उसका वर्कशॉप है, वहाँ रेल का डब्बा वगैरह बनता है। अब देखिए, कांटी तापीय विद्युत परि परियोजना किस जिला में स्थित है, ये बताइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 27 का सी नंबर मुजफ्फरपुर में, मुजफ्फरपुर का लीची फेमस होता है, ठीक है। यहाँ देखिए, निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक आपदा है? प्राकृतिक गॉड द्वारा जो घटना घटती है ना, उसे प्राकृतिक आपदा कहते हैं। तो आग लगना ये तो इंसान के द्वारा लगता है, बम विस्फोट भी इंसान के द्वारा, ये वाला भूकंप बाबू गॉड के द्वारा, मतलब उनकी मर्जी से अगर चाहे तो होता है, ये प्राकृतिक आपदा है। यहाँ देखिए, संचार का सबसे लोकप्रिय साधन क्या है? टेलीफोन, मोबाइल या पे वॉकी टॉकी या फिर रेडियो। तो आज के लिए मोबाइल हो जाएगा। देखिए कोई ये दे रहा है, कोई ये, दोनों है, लेकिन अपना ऑप्शन में तो दोनों नहीं है, तो मोबाइल आज के लिए सबसे अच्छा एक दूसरे से बात करने के लिए है, ठीक है। कोसी में बाढ़ आने का क्या कारण है? अधिक वर्षा, सबसे ज़्यादा वर्षा होता है, सभी नदी फुल हो जाती है और आ जाता है बिहार में बाढ़, ठीक है, तो कोसी नदी की वजह से वो होता है। यहाँ देखिए, महासागर की तली में होने वाले कंपन को क्या कहते हैं? जब देखो, जब जमीन पर कंपन होगा तो उसे भूकंप कहते हैं, लेकिन जब महासागर पानी में कंपन होगा तो उसे सुनामी कहते हैं, ठीक है, पानी में सुनामी होता है, ठीक है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, किस नदी को बिहार की शोक नदी कहा जाता है? कोसी नदी को कहा जाता है। भारत में उपभोक्ता संरक्षण कानून कब बनाया गया? अठारह सौ छियासी। कई बार रिपीट क्वेश्चन हो रहा है, अब ये मत कहिएगा बार बार वही क्वेश्चन क्यों, क्योंकि बार बार वही पूछा गया है ना, तो इसको रट लीजिए ना, ये इस बार पूछेगा, कल पेपर देखिएगा ना बाबू तो उसमें डायरेक्ट ही क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसलिए वीडियो को एक बार प्लीज लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, आपके पास कोई एक तो फ्रेंड होगा ना, उसको एक बार शेयर कीजिए, ठीक है। बिहार में जीवन यापन का मुख्य साधन क्या है? खेती यानी कृषि हो जाएगा। पशुपालन, पशुपालन और मत्स्य पालन किस क्षेत्र में आते हैं? तो प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं। बहुत आसान क्वेश्चन है। अगला देखिए, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद, यहाँ समझिएगा, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत के मुख्य आर्थिक उद्देश्य क्या था? तीव्र आर्थिक विकास, रोजगार सृजन या फिर निर्धनता, ये तीनों हो जाएगा, तीनों हो जाएगा क्योंकि सब चीज की कमी थी ना आजादी के बाद, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस शहर को भारत की वित्तीय राजधानी कहा जाता है? मुंबई। किसको बाबू? मुंबई को। और सपनों का शहर भी मुंबई को कहा जाता है, ठीक है। यहाँ देखिए, सोने के जेवर को शुद्धता किससे मापा जाता है? आप बताइए, पूरा वही चिन्ह हॉलमार्क होता है। क्या होता है? आप देखिएगा सुनार के दुकान पर वहां पोस्टर पर हॉलमार्क लिखा रहता है। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुई? 1990, 39 का आपका क्या हो जाएगा, सॉरी उन्नीस सौ नब्बे, थर्टी नाइन का पंचानवे में हुआ था। क्या हुआ था? पंचानवे में हुआ था। निम्नलिखित में से कौन अधात्विक खनिज है? अधात्विक हो जाएगा आपका अबरक, ठीक है। लेनिन की मृत्यु कब हुई? लेनिन की मृत्यु 1924 में हुई। अगला क्वेश्चन देखिए, वियना कांग्रेस में कौन राष्ट्र सम्मिलित नहीं था? बताइए, वियना जब सम्मेलन हुआ था तो उसमें कौन सा देश शामिल नहीं हुआ था? ब्रिटेन, रूस, फ्रांस या फिर जर्मनी? तो जर्मनी उसमें नहीं था, ठीक है, ये D is a right answer, ठीक है। संयुक्त वियतनाम का गठन कब हुआ था? तो 1975 में वियतनाम एक हो गया था, क्योंकि दो वियतनाम टूटा था, उत्तरी और दक्षिणी दोनों एक हो गया था 1975 में। आर्य समाज की स्थापना किसने की? यहाँ क्वेश्चन देखिए, आर्य समाज की स्थापना किसने की? क्वेश्चन नंबर कितना है? 44, 44 का हो जाएगा डी, दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन का आंसर दीजिए, पहला वाफ इंजन किसने आविष्कार किया था? तो जेम्स वाट, ये तो सबको ही जानता है और ये 6-7 बार पूछा गया है, तो इस बार ये पूछेगा ऑब्जेक्टिव में। बाल गंगाधर तिलक ने मराठा पत्रिका का प्रकाशन किस भाषा में किया था? तो ये बहुत लड़का ऑप्शन मराठी में रहा है, मराठा मराठी में थोड़े किए थे, अंग्रेजी में ये अनुवाद किए थे, ठीक है, क्योंकि तो अंग्रेजी में अंग्रेज कुछ नहीं बोलता था। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से, यहाँ पे निम्न में से सबसे अधिक कठोर खनिज कौन सा है? तो, तो सबको जानता है कि नहीं, हीरा है, सबसे कठोर खनिज हीरा ही होगा, यानी कि आपका 47, 47 का आपका सी इज राइट आंसर, वही हीरा हो जाएगा। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, रबड़ की खेती भारत के किस राज्य में की जाती है? बताइए। 48 नंबर का तो सबसे ज्यादा केरल में किया जाता है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान क्या है? ये तो 4 बार क्वेश्चन पूछा गया। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान क्या है? 49 का सी नंबर मध्य प्रदेश एमपी में हुआ था, ये याद रखिएगा। भारत का राष्ट्रीय पक्षी तो बकलोल भी कोई बता देगा, मोर होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग ताप शक्ति संयंत्र में तापीय विद्युत उत्पादन के लिए किया जाता है? ये बताइए। तो 51 नंबर का ए हो जाएगा, कोयला के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, दक्षिण भारत की नदी घाटी परियोजना कौन है? तो दक्षिण घाटी यानी भारत में जब जाओगे तो दक्षिण में तुंगभद्रा आता है। कौन आता है? तुंगभद्रा। ये तुंगभद्रा नदी पर ही है। बिहार में ताप विद्युत केंद्र इंपॉर्टेंट है, बरौनी में है। कहाँ पे है? बरौनी में। जूट उत्पादन में कौन सा देश विश्व में सबसे आगे है जूट उत्पादन में? देखिए अब बता रहे ये दोनों में हमेशा डाउट रह जाता है। देखिए अधिकतर आप देखिएगा गूगला से पूछिएगा तो गूगला हमेशा भारत बताएगा, तो भारत होगा, ठीक है। और आपकी किताब में ए दिया है। यहाँ देखिए अंगोरा ऊन का स्रोत, अंगोरा ऊन कहाँ से आता है? भेड़ से बनता है। एक अंगोरा भेड़ होता है, उसी के बाल को काट के बनता है। नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर है? तो ये कृष्णा नदी पर है, ठीक है, क्योंकि कृष्ण अर्जुन को समझा रहे थे तो इससे ट्रिक से याद रखिएगा, कृष्णा नदी पे नागार्जुन सागर है। अगला क्वेश्चन, समाजवादी पार्टी का गठन कब हुआ था? 57 का हो जाएगा, उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र पुस्तक किसने लिखे थे? तो आप तो ढूंढिएगा सर, आप तो पढ़ाए हैं चाणक्य, चाणक्य नहीं कौटिल्य होगा। अब बता रहे कौटिल्य पूछे, चाणक्य पूछे या फिर विष्णुगुप्त पूछे, ये तीनों एक ही आदमी का नाम है, ठीक है। तो याद रखिए कौटिल्य चाणक्य को ही बोलते हैं। अगला देखिए, बेल्जियम में सामाजिक विभाजन का आधार क्या था? तो भाषा था। भाषा के आधार पर वो लोग एक दूसरे से लड़ रहे थे, यानी कि 59 का आपका आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। भारत की प्रमुख सामाजिक समस्याएं क्या हैं? अब बताइए, भारत में कोई गारंटी है कि कौन सा समस्या है? यहाँ जाति के लिए भी लोग लड़ते हैं, भाषा के लिए भी लड़ते हैं, संप्रदायवाद के लिए लड़ते हैं, यहाँ पे सांप्रदायिकता होगा, और इनमें से सभी, तो सब चीज के लिए यहाँ लड़ा जाता है, यहाँ कोई एगो प्रॉब्लम नहीं है, बहुत सारा प्रॉब्लम है। यहाँ देखिए, राष्ट्रीय महिला आयोग, राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम किस वर्ष अस्तित्व में आया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इकसठ का हो जाएगा डी, याद रखिएगा 1990 में। बिहार का प्रसिद्ध पर्व कौन है? तो सब बिहार में प्रसिद्ध है ना जी, तो इनमें से सभी आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। बिहार में कौन सा जिला केला बिहार में कौन सा जिला केला उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो हाजीपुर, ये तो सब कोई जानता है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी बिहार से होकर नहीं गुजरती है? गंगा गुजरती है, कोसी भी गुजरती है, गंडक भी, यहाँ पे गोमती नदी नहीं गुजरती है, यहाँ पे सी इज राइट है। असहयोग आंदोलन कब हुआ था? तो 1920 में हुआ था। यहाँ देख, किस देश ने न्यू डील नीति लागू किया? अमेरिका ने किया था। अमेरिका गरीबों के लिए न्यू डील बनाए थे, ठीक है। यहाँ देखिए, भारतीय कांग्रेस, राष्ट्रीय कांग्रेस ने कब पूर्ण स्वराज की मांग की? यहाँ पूर्ण स्वराज 26 जनवरी 1929 पूर्ण स्वराज की मांग हुआ था। याद रखिएगा 67 नंबर का क्या हो जाएगा? A is a right answer, ठीक है। बहुत जगह लोग मिस्टेक भी यहाँ पे किए हैं। यहाँ देखिए, निम्न में से किस क्षेत्र को प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है? तो यहाँ कृषि को प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है, याद रखिए। उद्योग को द्वितीय क्षेत्र और सेवा क्षेत्र को तृतीय क्षेत्र कहा जाता है। तो यहाँ C is a right answer, ठीक है। भारत में नए आर्थिक सुधारों का प्रारंभ कब से शुरू हुआ? भारत में नए आर्थिक सुधार, नया तरीका से सुधार हुआ था, 69 नंबर का हो जाएगा सी, 1991 में। इसी समय हुआ था वैश्वीकरण, जिसको भूमंडलीकरण भी कहते हैं, लेकिन वो 90 दिया था, ठीक है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, इकहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, किस अर्थव्यवस्था में उत्पादन के साधनों पर निजी व्यक्ति और संस्थाओं का अधिकार होता है? तो बताइए, निजी व्यक्ति या संस्था का अधिकार होता है तो सत्तर का हो जाएगा ए। पूंजीवादी में ये पर्सनल जो भी संपत्ति होगा वो आपका होगा। वस्तु विनिमय यानी विनिमय डायरेक्ट समझ लीजिए, विनिमय का सर्वोच्च मतलब विनिमय माने होता है लेन देन। लेन देन का सबसे अच्छा अभी तरीका क्या बन गया माध्यम, मुद्रा। आज पैसा है तो कुछ भी खरीद सकते हैं। यहाँ देखिए, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई? यहाँ बहत्तर नंबर का आंसर आपका हो जाएगा डी, डायरेक्ट मारिए 1975 में हुआ था, ठीक है। एल्युमिनियम उद्योग में किस खनिज का उपयोग होता है? तो बॉक्साइट का उपयोग होता है, ठीक है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, भारत में किस राज्य में खनिज तेल का सर्वाधिक भंडार है? असम, राजस्थान, बिहार और तमिलनाडु, तो असम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? असम हो जाएगा, ठीक है। डिंगा बोई आपको याद होगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, कौन सा ऊर्जा स्रोत अनवीकरणीय है? अनवीकरणीय जिसे पुनः प्राप्त नहीं किया जा सके तो कोयला हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कोयला हो जाएगा। इंदौर पतन स्थित है, इंदौर पतन 76 का कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। यहाँ देखिए, किस नगर को भारत की सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है? तो बेंगलुरु को जाना जाता है सिलिकॉन वैली, सिलिकॉन वैली के रूप में जाना जाता है। यानी सतहत्तर नंबर का आपका ए इज अ राइट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है Most vvi है, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? ये दो तीन बार क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ है। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान क्या है? तो 78 नंबर का आपका डी हो जाएगा, केरल में है। कहाँ पे है? केरल में है। निम्न राज्यों में से किसमें वन का सबसे अधिक विस्तार हुआ है? तो वो तो मध्य प्रदेश में हुआ है। टेक्सोल का उपयोग होता है किस बीमारी के लिए होता है बाबू? टेक्सोल का तो कैंसर के लिए होता है। तो ये 80 क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो आपके एग्जाम में आएगा। चलिए यहाँ अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे अब और 80 क्वेश्चन आपको टिक सही मार लेना है और बस आपका तो कल्याण हो गया। समझिए कि आप जाइए बाबू, मेरा एकदम गारंटी दे रहे हैं कि आप पूरा का पूरा अच्छा नंबर लेके और आपका चेहरा हंसते हुए निकलेगा, ये गारंटी हम दे रहे हैं। यहाँ देखिए, चलिए एक नंबर क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, एशिया और यूरोप के बीच कौन प्रचलित स्थल या व्यापार मार्ग का था? तो रेशम मार्ग द्वारा एशिया से लोग कहाँ जाते थे? यूरोप में जाते थे व्यापार करने के लिए, ठीक है। रेशम चौरा चौरी हत्याकांड, यहाँ पे देखिए चौरा चौरी कांड जो है के बाद गांधी जी ने निम्नलिखित में से किस आंदोलन को बंद कर दिया? तो यहाँ पे कौन सा आंदोलन? दो का हो जाएगा आपका सी, असहयोग आंदोलन को गांधी जी बंद कर दिया, उसके बाद से इनको अंग्रेज लेकर चला गया गांधी जी को, ठीक है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? बताइए। राष्ट्रीय मजदूर दिवस एक मई को मनाया जाता है। वर्तमान में भारत में केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं? चार नंबर क्या हो जाएगा? तो अभी फिलहाल में आपका नाइन हो गया है केंद्र शासित प्रदेश। यहाँ देखिए, किसने कहा लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा और जनता के लिए शासन है? अब्राहम लिंकन बोले हैं। रट लीजिए इसको बाबू, दिमाग में बैठा लीजिए। पंचायती राज संस्था को वैधानिक दर्जा किस संविधान संशोधन में दिया गया है? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन में पंचायती राज, और चौहत्तरवां में दिया गया था नगरीय में, नगर परिषद वाले को चौहत्तर, चौहत्तरवां संशोधन है, ठीक है। अब सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, भारत में लोकतंत्र की सफलता में क्या बाधाएं आई है? अशिक्षा, गरीबी, बेरोजगारी, इनमें से सब तो लोकतंत्र में ये बाधा ही है, सब कोई प्रॉब्लम सबको ही है। बिहार का रज्जू मार्ग कहा जाता है, यहाँ राजगीर को कहा जाता है। राजगीर में जाइएगा तो एक पर्वत मिलेगा, वहाँ पे रास्ता जो है उसी को रज्जू मार्ग कहा जाता है। सासाराम नगर का विकास कब हुआ था? मध्य युग में हुआ था, याद रखिएगा मध्य युग में शेरशाह सूरी द्वारा किया गया था। चलिए, सासाराम नगर का विकास कब हुआ, ये वही रिपीट क्वेश्चन हो गया। यहाँ गोविंद सागर कृत्रिम जलाशय संबंधित है भाखड़ा नांगल बांध से। आपको बताया था कि इसी को बोला जाता है भाखड़ा नांगल बांध। यहाँ देखिए, सर्वाधिक भूस्खलन प्रवण राज्य है, सबसे ज्यादा भूस्खलन कहाँ होता है? उत्तराखंड में होता है, यानी कि बारह का आपका ए आंसर सही है। बिहार का कौन सा भाग सर्वाधिक सुखाड़ होता है? तो देखिए बिहार ऐसे अपना अगर बनाए तो नीचे वाला हिस्सा में पानी नहीं पहुंचता है और ऊपर वाला में खाली बाढ़ आता है, तो दक्षिण वाला इलाका सबसे ज्यादा क्या होता है? सूखा होता है, ठीक है। यानी इसमें से कौन हो जाएगा? सुखाड़ का बात कर रहे हैं ना, तो ये वाला हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका हो जाएगा चौदह नंबर क्वेश्चन, उन्नीस सौ इकहत्तर में कौन सी संधि हुई थी? फ्रैंकफर्ट की संधि, और इस संधि के बाद ही जर्मनी का एकीकरण हो गया था, ठीक है। तो जर्मनी का एकीकरण भी उन्नीस 1930 की क्रांति के बाद फ्रांस में किस प्रकार का शासन स्थापित हुआ? जब 1930 की क्रांति हो गई तो आप 15 नंबर का आंसर बताइए, 15 का हो जाएगा संवैधानिक राजतंत्र। रूस की बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो लेनिन किया था। किसने किया था? लेनिन किया था। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है? सीएसओ, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा भारत की राष्ट्रीय आय। रट लीजिए, ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा पिछड़ा राज्य है? बेचारे हम ही लोग हैं बिहार, ठीक है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है बाबू, ये क्वेश्चन आप कल जाइएगा, या तो फर्स्ट पाली हो या सेकंड पाली हो, दोनों में इसी में से क्वेश्चन रहेगा। बताइए 80 दूना 160 क्वेश्चन ही पूछेगा। आपको एक चीज तो पता है जिसमें 40 बनाना होता है, और इसी क्वेश्चन में से आप कभी नहीं देखते हैं, यही क्वेश्चन आएगा, टेंशन मत लीजिएगा। आर्थिक क्रियाओं का क्या उद्देश्य होता है? तो अपने जीवन को चलाना काम होता है आर्थिक उद्देश्य का, ठीक है। अब देखिए भारत की राष्ट्रीय आय का सर्वप्रथम अनुमान किसने लगाया? दादा भाई नौरोजी लगाए हैं कि इंसान 20 रुपया प्रति व्यक्ति आय बोले हैं, ठीक है। कब लगाए हैं? तो ये आपको याद रखना अट्ठारह सौ अड़सठ था ना जी, यही था। अगला देखिए, दीर्घकालीन यानी लंबे समय के लिए ऋण प्रदान करने वाली संस्था, ऋण बना होता है कर्ज, तो भूमि विकास बैंक ये जमीन लोन देता है। देखिए उपभोक्ता संरक्षण दिवस मनाया जाता है 15 मार्च को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, पंजाब में भूमि निम्नीकरण, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? अधिक सिंचाई, इसीलिए वहाँ अच्छा सिंचाई, सबसे ज़्यादा सिंचाई होता है, फसल भी अच्छा होता है। सोपानी कृषि प्रचलित है कहाँ पे? तो उत्तराखंड में। सोपानी कृषि कैसे? सीढ़ीनुमा ऐसे खेती की जाती है, क्योंकि पहाड़ रहता है पूरा ये ऊपर ऐसे, ताकि इस पर पानी ढलाव रहेगा, आराम से गिर जाएगा और बचत भी होता है। यहाँ देखिए बिहार में प्रायः कैसी मिट्टी पाई जाती है? तो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। आयुर्वेद के जन, आयुर्वेद के जनक किसे माना जाता है? आयुर्वेद के जनक बताइए किसे माना जाता है? तो पतंजलि को माना जाता है, यानी कि 26 का डी हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे 28, बिहार, एक मिनट रुक जाइए, बिहार में कितने प्रतिशत क्षेत्र वन है? सात प्रतिशत क्षेत्र वन है, लेकिन जबकि एक इलाका को शुद्ध रखने के लिए तैंतीस प्रतिशत क्या चाहिए? वन की जरूरत होनी चाहिए। यहाँ देखिए निम्न में से लौह युक्त खनिज का उदाहरण कौन है? लौह युक्त तो यह मैग्नेटाइट हो जाएगा। सबसे घटिया कोयला कौन होता है? एथ्रासाइड होता है। कौन होता है? एथ्रासाइड। निम्न में से कौन रोपड़ फसल नहीं है? तो यहाँ पे धान जो है आपका, यानी चावल जिसको बोलते हैं, ये क्या, एक मिनट, निम्न में से कौन रोपड़ फसल नहीं है? ये तीस नंबर है, तो तीस का सी, हाँ ठीक है, धान नहीं होगा, ठीक है। भारत की प्रमुख खदान कौन है बताइए? भारत की प्रमुख खदान फसल कौन सी है? यहाँ गेहूं, मकई जो, तो यहाँ D is a right answer हो जाएगा, इकतीस का आपका डी होगा। देखिए बिहार में कितना प्रतिशत कृषि क्षेत्र है, खेत वाला क्षेत्र है? पचास पर, लगभग बावन पॉइंट कुछ है, तो बावन तो दिया नहीं है ना, तो पचास परसेंट आपका आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए बाबू, अगला क्वेश्चन फटाफट देखिए और वीडियो के बाबू एक बार लाइक कर दीजिए, ठीक है। निम्नलिखित में कौन संचार यहाँ पे सेवाओं का अंग है? तो आप यहाँ बताइए। संचार का मतलब एक दूसरे से लोग बात करते हैं या फिर कोई भी न्यूज़ लेते हैं, तो टेलीफोन से आप न्यूज़ ले सकते हैं, टेलीविजन से ले सकते हैं, समाचार पत्र से ले सकते हैं, तो इनमें से सभी यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, देखिए इनमें से सभी इसमें दिया है, लेकिन इसके पहले वाले क्वेश्चन में नहीं दिया था। मानवीय पूंजी निर्माण का मुख्य घटक क्या है? तो इनमें से सभी, क्योंकि मानव का पूंजी क्या है, एक इंसान को अगर खाली पैसा है तो बस ये मत समझिएगा उसके पास सब कुछ है, पैसे है और स्वास्थ्य ठीक नहीं रह रहा है तो दिक्कत है ना, तो स्वास्थ्य भी चाहिए, घर भी चाहिए, शिक्षा भी चाहिए, तब इनमें से सभी हो जाएगा। वैश्वीकरण का क्या अर्थ है? तो वैसे यहाँ पे है आयात पर नियंत्रण, नहीं ये नहीं होगा, विश्व अर्थव्यवस्था हो जाएगा, विश्व अर्थव्यवस्था को सुधारना ये वाला हो जाएगा। ठीक है, यहाँ देखिए अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र से हरित क्रांति संबंधित है? तो बताइए आपकी ये प्राथमिक क्षेत्र हो जाएगा। हरित क्रांति खेत में होता है ना, तो कृषि वाला कहाँ आता है? प्राथमिक क्षेत्र में आता है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन संस्था भारत मुद्रा जारी करने के लिए अधिकृत है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, याद रखिएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। बिहार राज्य है पशुपालन प्रदान यानी कृषि प्रदान हो जाएगा, D is a right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में कौन हमारे रहन सहन के स्तर को प्रभावित करता है? तो बताइए कौन करता है? राष्ट्रीय आय, राजकीय आय या प्रति व्यक्ति आय? प्रति व्यक्ति आय यानी सब लोग कमाएंगे ना तो बड़ा अच्छा से रहन सहन रहेगा, ठीक है, बड़ा अच्छा से लोग ड्रेस भी पहनेंगे। या अगला क्वेश्चन देखिए, बिहार में कितने जिले हैं? ये तो कोई भी बकलोल आदमी भी बता देगा, जैसे कि अड़तीस हो जाएगा ना, अड़तीस सही है। यहाँ देखिए, संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया? जयप्रकाश नारायण ने किया था, जेपी आंदोलन। ठीक है, बांग्लादेश कब स्वतंत्र हुआ बताइए? बांग्लादेश, ये Most vvi क्वेश्चन है, बयालीस नंबर का है, सी इज अ राइट आंसर, उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। भारत में किस राज्य में सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्था हुआ था? तो बताइए यहाँ पे राजस्थान के नागौर जिला में हुआ था, तो नागौर नहीं दिया तो राजस्थान जिला में सबसे पहले पंचायत बना था, जिसमें मुखिया उखिया लोग जो आते हैं ना वही बना था। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन केंद्र शासित प्रदेश है? तो छत्तीसगढ़ केंद्र शासित प्रदेश में आ जाएगा। ठीक है, यहाँ देखिए संघ सरकार का उदाहरण है, कौन हो जाएगा संघ सरकार का उदाहरण बताइए? तो यहाँ पे अमेरिका हो जाएगा, अमेरिका यानी ए इज राइट आंसर. अगला क्वेश्चन है कि भारत का केंद्रीय बैंक किसे कहा जाता है या फिर बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। कृषि उत्पादकों के मानवीकरण के लिए किस मानक का प्रयोग, कृषि के लिए पूछेगा तो यहाँ हो जाएगा एग मार्क, और सोना के लिए पूछेगा तो हो जाएगा हॉल मार्क, ये याद कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित है? तो कृषि क्षेत्र को प्राथमिक क्षेत्र कहते हैं। तीन कठिया प्रणाली किस पर लागू हुआ? किसानों पर। महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ सत्रह में इसका शुरू किया था। आपसे पूछा जाएगा भारत में महात्मा गांधी का सबसे पहला आंदोलन तो वही था तीनकठिया प्रणाली, या फिर इसको चंपारण सत्याग्रह भी कहते हैं। जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए सरकार ने किस समिति का गठन किया? हंटर कमी समिति का गठन किया था। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म कहाँ है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? तो बिहार में हुआ था, बिहार के सीवान जिला में हुआ था, ये याद रखिएगा, सीवान जिला में हुआ था। ठीक है, यहाँ देखिए, अब यहाँ पे देखिए काकोलत, काकोलत जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है? काकोलत, तो यहाँ पे हो जाएगा बावन का सी आंसर होना चाहिए, बावन का सी ही होगा। एक मिनट रुकिए, ये वाला जो हो जाएगा नवादा, काकोलत जलप्रपात नवादा में होगा, ठीक है, नवादा ही होगा। 52 नंबर का B is a right answer, Nawada होगा, ठीक है। किस देश की सीमा बिहार से जुड़ी हुई है? तो नेपाल बिहार से सटा हुआ है, ठीक है। गठबंधन की सरकार बनाने के लिए किस प्रकार की दलीय व्यवस्था जरूरत होती है? एक दलीय, द्विदलीय, बहुत, बहुत सारे लोग मिलकर गठबंधन बनाते हैं। अभी हाल ही फिलहाल में महागठबंधन बना था, आप लोग देखें, रोज टूटता है रोड बनता है, ठीक है। भारतीय जनता पार्टी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी। वाजपेयी जी थे बाबू, बहुत ही क्रांतिकारी व्यक्ति थे। सेशन को एक बार बाबू शेयर कर दीजिए अगर मस्त लगे तो, ठीक है, ताकि अंदर थोड़ा बहुत देख करके आपको मोटिवेशन जगे। यहाँ देखिए, भारत में राष्ट्रीय आपातकालीन की घोषणा कब हुई थी बताइए? ये इसका छप्पन नंबर का आपका आंसर हो जाएगा बी। और इसी के बाद अब आपातकालीन लगा तो आया जनता पार्टी की सरकार सतहत्तर के बाद। अगला क्वेश्चन देखिए, भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को क्या कहते हैं? अभिकेंद्र कहते हैं, अधिकेंद्र कहते हैं। सुनामी संबंधित है, समुद्र में सुनामी आता है। मलबे के नीचे दबे लोगों का पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, इंफ्रारेड का प्रयोग किया जाता है, इंफ्रारेड कैमरा का प्रयोग किया जाता है। जमीन के नीचे अगर कोई दब गया है व्यक्ति तो इसका प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक आपदा है? आग लगना ये तो होगा ही नहीं, ये भी नहीं होगा। भूकंप प्राकृतिक आपदा है। निम्न में से कौन खरीफ फसल है? खरीफ फसल आपको बताए थे कौन है, तो यहाँ पे इकसठ नंबर का आंसर हो जाएगा डी, धान हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, ऑपरेशन फ्लड क्या है बताइए? ऑपरेशन फ्लड क्या होगा? बासठ नंबर का आंसर क्या हो जाएगा? B is a right ना, डेयरी विकास होना, यानी कि दूध पर ये एक प्रकार का नियम लगा था, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? ये सब कोई जानता है, 1935 में। ये पूछेगा। भारत की पहली सूती मिल कहाँ स्थापित हुई थी? भारत की पहली सूती मिल मुंबई में स्थापित हुई थी, चौसठ के B is a right answer. पैंसठ नंबर देखिए, जर्मनी के एकीकरण में कौन उत्तरदायी है? तो जर्मनी में बिस्मार्क और इटली के एकीकरण में काउंट कावूर, याद रखिएगा। फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई? ये हो जाएगा 1871 में हुआ था, ठीक है। सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया था? ये आपको पता होना चाहिए, हम्फ्री डेवी। हम्फ्री डेवी ने safety lamp, sorry Humphry Davy ने जेम्स वाट, एक मिनट इसमें डाउट थोड़ा सा है, 67 का हम्फ्री डेवी, जेम्स वाट वाफ इंजन का किए थे, वाष्प इंजन का आविष्कार किए थे, और हम्फ्री डेवी सेफ्टी लैंप का आविष्कार किए थे, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन का प्रसिद्ध नारा था करो या मरो, या तो करो या फिर मरो, ठीक है। समाजवादियों का बाइबल किसे कहा जाता है? तो दास कैपिटल को कहा जाता है। दास कैपिटल का रचना किसने किया था? कार्ल मार्क्स ने किया था, ये भी याद रखिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुआ था बाबू? तो 1885 में हुआ था। महात्मा गांधी ने भारत में सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किया? चंपारण में किया था, जिसे तीनकठिया प्रणाली भी कहते हैं। ठीक है, मुद्रण का आविष्कार कहाँ हुआ? तो मुद्रण का आविष्कार सबसे पहले कहाँ हुआ था? चीन में हुआ था, यानी कि बहत्तर का आपका C is a right answer. Bharat का सबसे लंबा बांध कौन सा है? भारत का सबसे लंबा बांध आपका होना चाहिए तिहत्तर नंबर का B is a right answer, Hirakud बांध। किस खनिज को उद्योगों की जननी कहा जाता है? तो वो तो लोहा हो जाएगा, ये तो पूछते रहता है हमेशा। अगला क्वेश्चन देखिए, सर्वोत्तम कोयले का प्रकार कौन सा है? तो यहाँ पे पीट हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? पीट, यानी पचहत्तर नंबर का एक, पचहत्तर का ए होगा, एथ्रासाइड। एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए, अगर जबरदस्त लगे हो तो पूरा का पूरा शेयर कीजिए, ताकि एग्जाम से पहले फर्स्ट सीटिंग और सेकंड सीटिंग दोनों आदमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मस्ट वीवीआई क्वेश्चन है बाबू ये। ठीक है, अगला क्वेश्चन, गंडक परियोजना है कहाँ पे है? बेतिया में है या फिर वाल्मीकि नगर या फिर मोतिहारी या फिर छपरा? तो B is a right answer, छिहत्तर नंबर का आपका बी सही है। ठीक है, अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सर्वाधिक वन है? तो ये तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा वन है। कहलगांव तप तापीय विद्युत परियोजना, ठीक है, यह है कहाँ पे है? तो भागलपुर में है, मुंगेर में है, इसका अठहत्तर नंबर का हो जाएगा भागलपुर में है। अगला क्वेश्चन देखिए सेवेंटी नाइन नंबर, सूखे के लिए उत्तरदायी कारक कौन सा है? तो वर्षा की कमी होगा तभी ना सुखाड़ आएगा जी, तो वर्षा की कमी हो जाएगा। बिहार में कौन बाढ़ प्रवण क्षेत्र है? सबसे ज्यादा बाढ़ कहाँ आता है? तो उत्तरी भारत में आता है। कहाँ आता है? उत्तरी भारत में। तो उम्मीद करते हैं कि ये पूरा का पूरा क्वेश्चन आपको समझ में आए। तो एक बार प्लीज अगर अच्छा लगा हो और आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और एक बार शेयर करके जाइए, ताकि ऐसी वीडियो का नोटिफिकेशन, और सब्सक्राइब इसलिए कर दीजिए क्योंकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास अभी पहुंचेगा, क्योंकि एग्जाम अभी देना बाकी है। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में मस्त ऐसे ही मस्ट वीवीआई क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज।